गुड मॉर्निंग आज हमने करनी है एक्सराइज 6.3 और उसमें थार्ड कोश्चन है थार्ड कोश्चन में वो गीवन है कि A B जो है वो D E के सम अंतर है B A C कोन है 35 डिगरी का और C D E कौन है 35 डिगरी का और आपने निकालना है अब इनको convenience के लिए आपकी मर्जी है चाहे तो आप लोग यही नाम दे रखो जो उन्होंने statement के दिये या पिर अपने खुद के नाम दे दो 1,2,3 करके ताकि आपके लिए easy हो जाए तो 1,2 हम लोग इस तरह की से name देते हैं 3 और 4 नेम देना असान हो जाता है इसी अब आपको given है कि यह भी जो है वो DE के सम अंतर है तो यह देखो यहाँ पर jet की form बन रही है चाहे उल्टाई बन रहा कोई दिक्कत नहीं है तो यह कौन से angles हो गई alternate angles हो गई यानि कि एक आंतर कौन तो जो कौन 1 है वो किसके एकपल हो गया है कौन 3 की यह हमारे खुद के ना कितना दे दिया है 53 degree का अब द्रीपूज CDE में तीनों कोनों का योग क्या होगा 180 degree तो कोन 2 प्लस कोन 3 प्लस कोन 4 ब्राबर में 180 degree दो का मान 53, 3 का मान 35 अभी हमने निकालना प्लस 4 ब्राबर में 180 डिग्री तो यह आगे 88 प्लस 4 ब्राबर में 180 डिग्री तो 4 ब्राबर में 180 माइनस 88 तो आंसर आगे आपे बास 92 understood all of you आगे है 4th question आगे है 4th question और 4th question में आपको फिगर क्या गिवन है यह फिगर आपको गिवन है इसमें दिया हुआ है कि यदि P के वह आरस बिंदू T पर कौन कौन से रिखाएं P Q और R S यह दोनों रिखाएं बिंदू T पर प्रतिशेज करती है P R T यह जो कौन है वो 40 डिखरी का है R P T यह वला कौन कितने डिखरी का है 95 डिखरी का है T S Q T S Q ये वाला कौन कितनी डिगरी गा है पिछत्र डिगरी गा है और आपने S Q D ये वाला कौन हमने निकालना है clear है अब ये देखो मैं समझाई रही हूँ इसमें पहले आप लोगो ये ले ट्रेंगल ले लोगे P R T इसमें आपको दो एंगल गिवन है तो आप लोगों को ये थर्ड एंगल निकाल सकते हो तीनों एंगल का सम क्या होता है 180 डिगरी तो एंगल ट्रेंगल P R T में इसका नाम देदो एक इसका देदो दो तो एंगल एक डिरेक्टी कर रही हूँ प्लस 40 प्लस 95 इस इकल टू 180 डिगरी तो एक प्लस 135 इस इकल टू 180 तो एक आगया 180 में से 135 माइनस किया तो ये बज़ गया 45 डिगरी का यनिके एक कमान आगया 45 अब एक और दो दो नापस भी कहा है ब्राबर शिर्षा बिमुख कौन वो ब्राबर होते है तो इसका मान भी कितना आगया 45 अभी फिर से क्या है एक ट्रेंगल है इसमें आपको दो कौल पता है तिसरा निकाल लोगी तो इसमें क्या आगया तुमारे पास ट्रेंगल कौन से ने लिए उन्हें ती, एस, क्यू में अभी फिर से पता है तुमें 45 फ्लस 75 प्लस थीसरा आपको निकालना है एंगल क्यू इस इकॉल तो 180 डिगरी तो 120 फ्लस एंगल क्यू इस इकॉल तो 180 डिगरी तो एंगल क्यू की विलो क्या आजाएगी 180 में से 120 को क्या कर देंगे माइनस तो इतना आगया 60 तो एंगल क्यू क्यू तरह डिगरी का आजाएगा 60 डिगरी का understood thank you, have a nice day ये सम आपकर लीचेगा